Hello everyone, welcome to my channel RSD Guitar Stories, जहां हम सीखते हैं Guitar और Musictheory के ऊपर। जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं उन लोग को मैं बोलना चाहता हूं कि मैं एक सीरीज़ ऑफ वीडियो अपलोड कर रहा हूं जिसका नाम है Guitar and Music Theory Basics for complete beginner, और ये इसका तीसरा एपिसोड है। अगर आप पहला दो एपिसोड नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिए। I have provided the link in the description box, क्योंकि अगर वो दो एपिसोड आप देख लेते हैं तो ये एपिसोड समझने के लिए आपको बहुत आसानी होगी। और please subscribe to my channel अगर आपको मेरा वीडियोस पसंद हो रहा है, पसंद आ रहा है आपको, और आपको कुछ भी सीखने को मिल रहा है तो please motivate me by subscribing to my channel. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Let's start. तो लास्ट वीडियो में मैंने बात किया था Intervals के ऊपर, आज उसी का ही एक्सटेंशन है। तो हम देखते हैं कि और क्या-क्या इंटरवल होते हैं हम लोग के पास। मैंने बोला था कि, अ, टोन होता है और सेमी टोन होता है, या फिर होल स्टेप या हाफ स्टेप होता है। दो हाफ स्टेप मिला के एक होल स्टेप होता है, या फिर दो सेमी टोन मिला के एक टोन होता है। मैंने हम लोग का जो म्यूजिकल नोट्स है मैं यहाँ पे लिख के रखा हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने नाम दिया है, हर एक इंटरवल का नाम दिया है, unison, minor second, major second, ऐसे करके मैंने इंटरवल का नाम दिया है। और यहाँ पे नंबर ऑफ हाफ स्टेप्स, तो एक इंटर, आ, कितना हाफ स्टेप जाना होगा वो इंटरवल पाने के लिए। तो हम लोग का जो पहला जो इंटरवल है that is unison. Number of half steps कितना है, जीरो, मतलब कहीं पे भी नहीं जाना है। ओके, अगर मैंने सी नोट पकड़ लिया, टंग टंग ऐसे करके मैंने सी को दो बार बजा दिया, तो that is unison, no half steps. Okay, तो उसके बाद माइनर सेकेंड है, ये स्मॉल एम जो है that is minor second. Okay, this is minor second interval, number of half step is 1। Okay, तो सी से अगर हम सी शार्प चले जाए तो that will be the minor second interval. उसके बाद है मेजर सेकेंड, ये कैपिटल एम है, that is, that symbolises major. Okay, major second, number of half step कितना है, 2 है, 2। ओके, तो सी से सी शार्प, सी शार्प से डी, तो सी से अगर हम डी जाएं तो that will be our major second interval. वैसे ही उसके बाद आता है minor third interval, number of half step है 3, तो सी से D sharp, that will be our minor third interval. उसके बाद सी से अगर ई जाते हैं, number of half step, that is number of half step is 4, we will get major third interval. वैसे ही हम आगे जाए तो और एक हाफ स्टेप आगे, नंबर 5 हाफ स्टेप्स अगर जाते हैं तो हम लोग को मिलेगा परफेक्ट फोर्थ। सी से मतलब एफ जाने से हम लोग जो इंटरवल होगा that will be the perfect fourth interval. Okay, उसके बाद आता है ऑगमेंटेड फोर्थ या डिमिनिश फिफ्थ। मैं यहाँ पे ए फाइव और डी आई एम फाइव ऐसे लिखा हूँ। ए मतलब ऑगमेंटेड फोर्थ, और डी आई मतलब diminished, D I M I N I S H E D, diminished fifth. Okay, number of half step is 6, मतलब सी से एफ शार्प अगर हम जाते हैं तो। उसके बाद आता है perfect fifth, number of half steps 7, minor six, number of half step 8, minor, uh, sorry major six, number of half step is 9, minor seventh, number of half step is 10, major seventh, number of half step is 11, then the octave और द परफेक्ट 8। ओके, ऑक्टेव या परफेक्ट 8 में अगर जाते हैं तो नंबर ऑफ हाफ स्टेप हम लोग का 12 हो जाते हैं। तो इसको हम कंपेयर करके देखें, मतलब सी से अगर हम फिर से ए से जाके बी के बाद भी एक सी आएगा ना, उस सी में अगर पहुंच जाएंगे तो हम लोग उसको बोलेंगे ऑक्टेव या फिर perfect 8 interval. Hindustani classical music में अगर हम इसको कंपेयर करके देखें तो हम लोग को क्या क्या नोट मिलता है? सा, कोमल रे, रे, कोमल गा, गा, मा, तीव्र मा, पा, कोमल धा, धा, कोमल नी, नी और सा, ये हम लोग का नोट्स है। तो सा, सा, अगर सा, सा, सा से सा पे ही रहे तो that will be our unison. Okay, सा, सा ऐसे, ठीक है, that will be our unison. सा से अगर कोमल रे पे जाए that is will be our minor second interval. सा से रे में जाए that will be our major second interval. उसके बाद सा से कोमल गा में जाए तो that will be our minor third interval. सा से अगर गा में जाए तो मेजर थर्ड इंटरवल। ऐसे ऐसे ही अगर हम जाते रहें तो हम लोग को बाकी सब इंटरवल भी मिल जाएगा। आप लोग कंपेयर करके खुद से स्टडी कर सकते हैं। जैसे कि सा से हम अगर पा जाते हैं तो that will be our perfect fifth. Okay, और सा से अगर मा जाते हैं, ये मा तीव्र मा नहीं, ये मा, तो that will be our perfect fourth interval. ठीक है, सेम चीज़ अगर मैं Guitar में दिखाता हूँ तो हम लोग को क्या करना, मैं, अ, एफ से दिखाता हूँ अभी, ठीक है, एफ नोट से मैं दिखाता हूँ। ये एफ नोट मैंने पकड़ लिया यहाँ पे 6 स्ट्रिंग फर्स्ट फ्रेट में, this is the F note. Okay, तो एफ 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 ऐसे अगर दो बार बजाए तो हम लोग का this will be our unison, ये यूनिसन होगा। उसके बाद एफ से अगर एफ शार्प जाए, ऐसे भी बजा सकते हैं, मैं दिखाने के लिए ऐसे कर रहा हूँ। ओके, एफ से अगर एफ शार्प में जाते हैं तो that will be our minor second interval. F से अगर जी जाते हैं that will be our, uh, major second interval. F से अगर जी शार्प में जाते हैं that will be our minor third interval. F से अगर जी जाते हैं यहाँ पे, ओके सॉरी, एफ से अगर ए, ए जाते हैं that will be our major third interval. F से अगर बी फ्लैट जाते हैं दैट इज ए शार्प जाते हैं that will be our, uh, perfect fourth. Okay, perfect fourth interval. यही ए फ्लैट आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा, फिफ्थ स्ट्रिंग फर्स्ट फ्रेट में भी मिल जाएगा।
ये तो सा से मा गए हम, that will be our perfect fourth interval. वैसे ही आप ऐसे अगर आगे जाएंगे, आगे आते जाएंगे, आते जाएंगे, आपको एक एक इंटरवल मिलता जाएगा। आप पहले लीनियरली ऐसे निकाल लीजिए, ओके, उसके बाद आप ये दो स्ट्रिंग में निकाल सकते हैं। जैसे कि मैंने बोला था ये बी फ्लैट नोट है, this note is also B flat, okay, ये भी बी फ्लैट है, ये भी बी फ्लैट है, तो ये भी बी है, ये भी बी है। तो एफ से अगर बी जाते हैं तो कितना हाफ स्टेप हम लोग जाते हैं देख लीजिएगा कौन सा इंटरवल होगा, खुद से थोड़ा करके देखिए तो आसान हो जाएगा। Okay, so this is all about interval. Next videos में मैं, अ, कैसे माइनर स्केल होता है उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा, कॉर्ड्स के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, कॉर्ड्स फॉर्मूला के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, अलग-अलग वीडियो आता रहेगा। तो please subscribe to my channel और प्लीज़ कमेंट छोड़ दीजिए, क्योंकि मैं भी नया-नया कर रहा हूँ। अगर आपको समझने में कुछ तकलीफ़ है या फिर आपको लगता है कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक में मुझे वीडियो बनाना चाहिए, तो please leave a comment in the comment box, that will help me a lot. आशा करता हूँ आप लोग को अच्छा लगा। कोई भी अगर प्रॉब्लम हो तो please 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 comment box में कमेंट करके मुझे ज़रूर पूछिएगा। Bye bye for now, see you in the next video, bye.